सरकार की साँसें फूली हुई है, प्रशासन के तमाम प्रयास नाकाफ़ी है, आम आदमी अपनी ज़िंदगी में मस्त है, मगर आखिरी सत्य ये है कि आज की तारीख में, आज की डेट में गौ माता बहुत त्रस्त है। और वो त्रस्त होने के जो तमाम दृश्य इन दिनों हमारे पास आते हैं कि वो सड़कों पर, गलियों में, चौबारों पर खड़े खड़े सिर्फ अपनी मृत्यु का इंतज़ार कर रही है। मगर ऐसा नहीं कि हालात बिल्कुल उनको अनदेखा कर चुके हैं। कहीं कहीं से कुछ सुखद दृश्य भी आते हैं, कहीं कहीं कुछ संगठन, कुछ लोग इस मुहिम में भी जुटे हुए हैं कि गौ माता को बचाया जा सके, गौ माता के उस दर्द को समझकर उस दर्द का इलाज किया जा सके। ऐसी ही एक मुहिम भारत गुरुकुल सेवा संस्थान ये लेके लगातार चल रहे हैं। जिस प्रकार से अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ गौ माता के लिए जो ये लंपी बीमारी चल रही है, उसमें गौ माता को राहत देने के लिए लड्डू बनाए जा रहे हैं। और बताया जा रहा है, जब मैंने आके यहाँ थोड़ी सी जानकारी इकट्ठी करने की कोशिश की तो बताया कि इसका बड़ा ही सकारात्मक असर भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर वो लोग भी हैं जिनकी खुद ने ये महसूस किया है कि इससे काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक दृश्य मिले हैं, इससे काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक परिणाम आए हैं। तो हम जानेंगे कि ये क्यों बनाए जा रहे हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें इस्तेमाल की जा रही है और इसके परिणाम किस प्रकार से आ रहे हैं। सुनील जी हमारे साथ हैं, मैं सुनील जी से बात करूंगा। सुनील जी थोड़ा सा आप इधर आ जाइए।
जी
सबसे पहले तो बड़े साधुवाद आपको कि कितना
धन्यवाद।
डट के आप ये कार्य कर रहे हैं। सबसे पहले मुझे बताइए कि कैसे लगा कि हमको ये इस प्रकार की कार्रवाई से थोड़ा सा लाभ हो सकता है गौ माता को?
सर ये कार्यक्रम हमने पूरा अपने गांव से शुरू किया था, मुंडोल से।
जी।
वहाँ हमें पूरे गांव में हम जब लड्डू बांटे तो उसका परिणाम बड़ा अच्छा आया।
हम्म। जी।
तो हमने फिर उसके बाद मैंने राजनगर में बनवाए, उसके बाद सुंदरचा बनवाए और आज यहाँ बनवा रहे हैं।
कितने अभी तक आप कितने लड्डू ये वितरित कर चुके हैं?
चार कुंटल के आसपास कर चुके हैं।
कर चुके हैं। अब मुझे ये बताइए कि इसमें क्या क्या सामग्री किस किस माध्यम से ये बन रहे हैं?
इसमें गुड़ है, हल्दी है, दालचीनी है, लौंग है, काली मिर्च है और नीम गिलोय है, नामे हैं जिससे बुखार नहीं आता है गौ माताओं को, और तुलसी पत्ते हैं।
जी। तुलसी पत्ते हैं। अब आ, कुछ एक एग्जांपल्स जैसे मेरे को यहाँ बताया भी थे कि उससे फ़र्क पड़ा है, तो आपने तो आप तो लगातार ये काम कर रहे हैं, क्या गौ माता में कोई इसका इसके बाद कोई असर देखने को मिल रहा है कि हाँ भाई ये इससे कुछ सकारात्मक रिजल्ट आ रहे हैं?
जी साहब, हाँ, हम जब सब जगह लड्डू खिला के वापस आ रहे हैं तो वापस प्रतिक्रिया आ रही है सब मार्केट से कि जब कोई बुखार आ रहा है गौ माता को या कोई लंबे समय से बैठ नहीं पा रही है, उठ नहीं पा रही है, तो वो गौ माता वापस ठीक हो गई है और उठ के आ रही है।
उठ के आ रही है। आ, इसके लिए आ, जो ये आपका संगठन है, कैसे ये सब चीज़ें जितनी सामग्री ले इसमें पैसा भी लगता होगा, वो आप सारी व्यवस्था कैसे कर रहे हैं?
जैसे जो अपनी अपनी इच्छा से गुप्त कोई गुप्त दान करता है, कोई अपनी इच्छा से जो भी भारत गुरु संस्थान में दान कर रहा है, उस हिसाब से आ रहा है पेमेंट।
जी। उस हिसाब से आ रहा है। मैं आपको और भी एक दो लोगों से बात करेंगे, मैं उससे पहले बता दूं कि अभी स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं आपको, ये सुनील जी के नंबर है। ये लगातार इस कार्य से लगे हुए हैं। तो अगर आप भी अपने गाँव में चाहें, किसी दानदाता के माध्यम से, किसी संगठन के माध्यम से या व्यक्तिगत माध्यम से अगर लगे कि हमें भी इस प्रकार की एक मुहिम अब गाँव में शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि हमारे इस देश में जब जब आपदाएं आई हैं तब तब संगठनों ने, लोगों ने ये बताया है कि हम सिर्फ सरकारों के भरोसे नहीं हैं। सरकारें अपने कितने प्रयास कर पाती है, प्रशासन कितने प्रयास कर पाता है, मगर संगठन हमेशा एक अहम भूमिका निभाते आए हैं। उसी भूमिका की भी आज भी ज़रूरत है। तो ऐसी कोई भूमिका निभाना चाहे तो नीचे नंबर है, सुनील जी से आप संपर्क कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि रेसिपी किस प्रकार से बनाएं या इनसे आप जो भी मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। हमारे साथ अशोक जी हैं, चेयरमैन हैं rajsamand के पूर्व चेयरमैन। आप जो मुझे बता रहे थे कि कुछ आपने असर देखे हैं इन लड्डुओं के बाद।
यहाँ छत्रियों में सार्वजनिक पंद्रह गायें रहती है।
जी।
पंद्रह गायों में से एक केड़ी जो है उसको क्या जिस तरह के जो गुमड़े हैं, जो बीमारी चल रही है, इतने बड़े बड़े गुमड़े उसको हो गए थे। हम लोगों ने भी ये जो विधि है ये किसी के माध्यम से मैंने पढ़ी थी, तो मैं बाज़ार से अपने सभी दोस्तों के साथ मिलकर हमने ये योजना बनाई और पंद्रह गाय जो वहाँ पर हैं उसमें जो एक केड़ी के जो ज़्यादा थे उसको भी फ़र्क पड़ा है और जो चौदह गाय जो फैलने जो थोड़े थोड़े हो रहे थे वो भी उनके हट गए हैं। तो अवश्य ये जो काम गुरुकुल द्वारा जो किया जा रहा है वो बिल्कुल पॉजिटिव असर आ रहा है।
असर असर पॉजिटिव आ रहा है कुल मिला के आप कहना चाह रहे हैं। जी।
और ये सब देसी दवाई है, इसको खाने से कोई नुकसान नहीं होगा, इसको खाने से फ़ायदा ही है और इससे गायों का अवश्य फ़ायदा हो रहा है और लोगों की मांग भी हो रही है कि इस तरह की दवाइयों से हमें फ़ायदा हुआ है।
जी।
हमारा आसपास में जो गायें हैं उनके लिए भी लड्डू चाहिए, तो आज वो जो लड्डू तैयार हो रहे हैं वो अवश्य वहाँ तक पहुँचाए जाएँ।
जी बिल्कुल एक लाभ होने वाला। और एक और हमको एग्जाम्पल आया था, आ, आप बता रहे थे हमको कि आपकी खुद की गाय इसके बाद ठीक हो गई है।
मेरी गाय के पूरे शरीर पर ये हो गए थे लंपी के वो होते जो गुमड़े। फिर हमने क्या सुनील जी ने जब मुंडोल बनाए थे तब हम ले गए थे। उसके बाद आज चार पाँच दिन हो गए, आज सुबह उसके दस परसेंट और रहे और उसको हमने क्या चार खुराक दी थी और घर पे रख रखी और पूरे गांव में भी थी कम से कम बारह पंद्रह गायें जिनको पूरे गांव में हमने लड्डू वितरण किए। उसके बाद काफ़ी गायों को ठीक है, जिनको नहीं थी उन सबको भी खिलाया और अच्छा आ रहा है। इसलिए हम भी सब इन गुरुकुल सेवा संस्थान की टीम के साथ जुड़ गए हैं और नियमित सेवा दे रहे हैं।
जब सेवा सच्चे दिल से होती है ना तो उसके सकारात्मक रिजल्ट बहुत जल्दी दिखाई देते हैं। और जैसा कि अभी मैं यहाँ बैठा था, हमने ये पूरी गतिविधि, पूरी कार्य हमने सुनील जी का आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे थे। उसी दरमियान जो हमारा इस तरफ आपको चेहरा दिखाई दे रहा है, राजस्थान का बड़ा, राजस्थान पुलिस का बड़ा ही तेज़ तर्रार चेहरा दिनेश जी, उन्होंने सुनील जी को कहा कि यार मैं भी इस सेवा कार्य से जुड़ना चाहता हूँ। आपने भी अपनी तरफ से एक आर्थिक सहयोग दिया। मेरे इस तरफ जो चेहरा दिखाई दे रहा है दिग्विजय सिंह जी मोही, आप सभी भली भांति इस चेहरे से परिचित हैं। आपने भी न केवल आर्थिक सहयोग दिया बल्कि आप कह रहे हैं कि हम अपने हमारी गौशाला में भी इस प्रकार की कुछ व्यवस्थाएं करेंगे, क्योंकि आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है। मोही की गौशाला बड़ी ही आपने व्यवस्थित तरीके से मेंटेन किया, तब लग रहा है कि इस रोग में ये दवाई बड़ी कारगर हो सकती है।
ज़रूर सर, कल मुझे जब बात हुई तो सुनील जी का नंबर दिया था मैंने क्या इसमें क्या क्या चीज़ें लगती है और हमारे भी हम गांव वालों के सहयोग से गौशाला संचालित कर रहे हैं। तो मुझे सुनील जी से बात हुई, उन्होंने कहा कल हम नामदेव मंदिर में ये काम करेंगे। तो मैंने कहा आपका क्या शुल्क है जो हम दिलाएंगे? तो उन्होंने कहा नहीं हम शुल्क कुछ नहीं लेते, पर कोई इच्छा से जो सामग्री दिलाना चाहे। तो इसी निमित्त मैं भी आया था। तो सुनील जी ने बोला कुछ लड्डू भी आप ले जाना और उसके बाद जो सामग्री हम आपको जो भी मुहैया कराएंगे। तो हमारी इच्छा है कि हमारे गांव के आसपास जो भी गायें हैं उनको हम जो पशुपालक है उनको निःशुल्क की व्यवस्था कराएं।
हम भी आज यही कोशिश कर रहे थे कि क्योंकि जैसे हमको सूचना मिली कि इस प्रकार का एक कार्य हो रहा है, तो हम चाहते थे कि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सूचना पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक इसकी रेसिपी पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग समझ सके कि ये तमाम चीज़ों से असर हो रहा है। तो मैं एक बार पुनः आपसे आग्रह करूँगा कि अगर आपके ग्रामीण क्षेत्र में भी इस प्रकार की कोई मुहिम चलाना चाहे तो एक बार इस सुनील जी से ज़रूर संपर्क करें, इस भारत गुरुकुल सेवा संस्थान से ज़रूर संपर्क करें। और ये हम सभी की सामूहिक जिम्मेदारी है कि जो गौ माता बड़ी ही व्यथित, बड़ी ही परेशान हो रही है, उसको कहीं राहत दिलाई जा सके। जुड़े रहे rajsamand express से। धन्यवाद।